जय हिंद दोस्तों, मध्य प्रदेश पुलिस constable के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का ये पार्ट सेकंड है। इसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे साइंस सेक्शन के बारे में। आपके आने वाले एग्जाम MP constable और MPSI के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, many food chain in ecosystem are connected to form. एक पारिस्थितिकी तंत्र में कई सारे खाद्य जाल बनकर क्या बनाते हैं? तो ये बनाते हैं फूड वेब बनाते हैं। ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही जवाब हुआ। जो फूड चैन है वो क्या होता है कि एक श्रृंखलाबद्ध चलता है, जैसे कि एक सूर्य, सूर्य की रोशनी से घास बनेगा, घास को जो है एक ग्रासहोपर खाएगा, उसको फ्रॉग खाएगा, फ्रॉग को जो है स्नेक खाएगा। लेकिन जो फूड वेब है वो इंटरकनेक्टेड होता है। बहुत सारी फूड चैन जब आपस में मिलती हैं तो वो क्या बनाती हैं, फूड वेब बनाती हैं। चलिए देखते हैं next question. Which one of the following is not the advantage of synthetic fibre. Synthetic fibre का एडवांटेज कौन सा नहीं है? सिंथेटिक फाइबर जैसे नाइलॉन होता है, रेयॉन होता है, पॉलिस्टर होता है, ये सब क्या होते हैं, सिंथेटिक फाइबर होते हैं। तो सिंथेटिक फाइबर का पूछ रहा है इसमें से क्या एडवांटेज नहीं है, तो बोल रहा है कि रिंकल इजली आसानी से क्या हो, सिकुड़ जाते हैं। जो प्लास्टिक की रस्सियाँ होती हैं क्या वो सिकुड़ जाती हैं? बिल्कुल नहीं। इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन ये। पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, तो ये रिंकल्स नहीं होते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, the hard water of a well become soft on adding washing soda to it. Assertion और रीजन का क्वेश्चन है, ये मेरे द्वारा बनाए हुए क्वेश्चन नहीं है, बल्कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मध्य प्रदेश पुलिस constable में आए हुए क्वेश्चन है। तो इसका रीजन बोल रहा है, it react with calcium magnesium chloride and sulphate converting them to insoluble carbonate salt. कह रहा है किसी कुएं का कठोर जल उसमें धोने का सोडा मिलाने पर नरम हो जाता है। ये, ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है। इसका रीजन क्या बताया जा रहा है कि यह कैल्शियम और मैग्नीशियम क्लोराइड और सल्फेट के साथ प्रक्रिया करके कार्बोनेट लवण में परिवर्तित हो जाता है। इसलिए इसका जो ऑप्शन ये है, दोनों ही स्टेटमेंट और रीजन दोनों ही बिल्कुल सही हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the SI unit of calorific value. Calorific value का जो है एसआई यूनिट क्या होता है, तो ये जूल पर केजी होता है। ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a can act like both a solid and a liquid. करा एक ठोस और तरल दोनों की तरह कार्य कर सकता है, तो कौन कार्य कर सकता है, जिलेटिन। जिलेटिन जो है एक सॉलिड और लिक्विड दोनों की तरह काम कर सकता है। जब यह रूम टेम्परेचर पर होता है तो सॉलिड स्टेट में होता है, और जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो धीरे धीरे ये पिघलना शुरू कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which part of groundnut plant is used in manufacturing oil. मूंगफली के पौधे के किस भाग का उपयोग तेल बनाने में किया जाता है, तो मूंगफली के बीज का उपयोग जो है तेल बनाने के लिए किया जाता है, जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट है, the vascular tissue for the transport of water and nutrient in the plant is called. कह रहा है पौधे में पानी और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए संवहनी ऊतक को क्या कहा जाता है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, जाइलम कहते हैं। जाइलम जो है वो ट्रांसपोर्ट करता है किसका, वाटर और मिनरल का। और जो फ्लोएम है वो क्या काम करता है, जो पौधे खुद का खाना बना लेते हैं उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए काम करता है कौन, फ्लोएम।
अगला क्वेश्चन है the human skeleton is composed of around bone. कह रहा है मानव कंकाल जन्म के समय लगभग कितनी हड्डियों का बना होता है? तो लगभग ये 305 हड्डियों का बना होता है और एक वयस्क मनुष्य में यह हड्डियां आपस में जुड़ने के बाद कितनी बचती हैं? 206 हड्डियां बचती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per the balance diet chart which of the following should be taken in the highest quantity. संतुलित आहार चार्ट के अनुसार निम्न में से किसका सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए? तो अधिक मात्रा में हमें सीरियल्स का उपयोग करना चाहिए, अंकुरित अनाज या मोटे अनाज का करना चाहिए, जैसे कि ज्वार, रागी, बाजरा, ऐसे चीज़ों का सबसे ज़्यादा हमें सेवन करना चाहिए बैलेंस डाइट के लिए। अगला क्वेश्चन है Wuchereria bancrofti is responsible for. Wuchereria bancrofti जो है किसके लिए जिम्मेदार है? तो वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी की वजह से हमें कौन सा बीमारी होती है? फाइलेरिसिस होती है। ये क्वेश्चन आप याद रखिएगा। ये रहा आज का video. Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।